दोस्तों को भी पारले जी बिस्किट से बना पैनकेख खाया है सुनने में ही अलग सा लग रहा है लेकिन यकीन मानो बहुत ज़ादा टेस्टी बनता है और बनाना तो बहुत ज़ादा असान है तो देखो सबसे पहले तो मैंने 10-12 पारले जी बिस्किट ले लिया है और उसमें मैंने डाल दिया है आधा कब दूद फिर दूद और बिस्किट को हमें इतनी अच्छी तरह से मिलाना है कि इसमें हलके से भी लंस न रह जाए और इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल दे रहा हूँ आदा शुट चमज बेकिंग सोडा और एक चुटाई चमज बेकिंग पाउडर और बहुत सारे लोग बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में कन्फ्यूस भी हो जाते लेकिन दोनों ही अलग अलग चीज होती है फिर एक पैन में हमें थोड़ा सा तेल डालना है और उसे टीशू से पूरे पैन में फेला देना है हमने तेल बस इसलिए लगाया ताकि पैन से बैटर चिपके नहीं फिर बैटर डालने के बद हम इसे एक साइट से तब तक पकाना है जब तक इस तरह के होल ना दिखने लगे और जैसी एक साइट से इस तरह के होल आ जाए हम इसे पलटके दुसरे साइट से भी पका लेंगे फिर इसे पकाने के बद हम इस पर चॉकलेट सिरफ डाल देंगे और इसे सर्फ कर लेंगे